hello student, मैं Shankar Kumar, स्वागत है आप सभी का जादूगर math में। बिहार बोर्ड से बहुत बड़ा खबर निकल करके आया है जो कि जानना आप लोगों के लिए बहुत ही आवश्यक है। जो matric दो हज़ार बाईस में एग्जाम देने वाले हैं, जो matric का छात्र छात्रा दो हज़ार बाईस में एग्जाम देंगे, उसके लिए बोर्ड से बहुत बड़ा खबर निकल करके आया है जो कि आपको बहुत ही जानना जरूरी है। Bihar board matric दो हज़ार बाईस की सेंटअप परीक्षा अब बारह से बीस तक नंबर तक, यानी कि अब बारह से बीस नवंबर तक संशोधित शेड्यूल जारी, डायरेक्ट यहां से देख पाएंगे, सारा डिटेल्स हम बताएंगे, ठीक है ना। और आप चाहते हैं कि बिहार बोर्ड का क्वेश्चन आउट जो भी होता है तो प्रत्येक साल मुझे आ जाता है, इसलिए जो बिहार बोर्ड का क्वेश्चन यदि अगर आप लेना चाहते हैं तो मेरे चैनल को आपको सब्सक्राइब कर लेना है, ताकि जिस दिन जो सब्जेक्ट होता है उसी रात हम क्या करते हैं आप लोगों तक जो है क्वेश्चन आंसर आंसर शीट सहित आपको प्रोवाइड करवा देते हैं। इसलिए चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, ताकि आपको जो है आप देख सकते हैं ट्वेल्थ वाले सबका अब डम्मी एडमिट कार्ड जो है जैसे आया था उसी तरह से matric वाले सबका भी डम्मी एडमिट कार्ड आएगा। सेंटअप एग्जाम जैसे इंटर वाले का हुआ ठीक उसी प्रकार से आप लोगों का भी होगा। जिस तरह से उस सबका एग्जाम चल रहा था उसी तरह से आप लोगों का क्वेश्चन और कॉपी जो है बिहार बोर्ड भेज देगा, ठीक है ना। तो सारा डिटेल्स हम बताएंगे कैसे आपको क्या करना है। और जो है क्वेश्चन जैसे ही आप लोगों का आउट होगा तो रात में ही हम आपको जो है एग्जाम से पहले जिस दिन जो सब्जेक्ट होगा उसी दिन रात में जो है आप लोगों का क्वेश्चन हम डाल देंगे इसी चैनल पे। इसलिए जो है इस चैनल पे आपको बने रहना है। तो यहाँ पे कहा गया B S E B tenth sent up exam दो हज़ार बाईस बिहार विद्यालय परीक्षा समिति बी एस ई बी ने B S E B tenth sent up exam दो हज़ार बाईस की तिथि जारी कर दी है। बारह से बीस नवंबर तक होगी सेंटअप की परीक्षा, बारह से बीस नवंबर तक होगी सेंटअप की परीक्षा। तो आपको बता देना चाहते हैं जिस तरह से ट्वेल्थ वाले का एग्जाम हुआ था उसी तरह से इसका भी एग्जाम होगा। ये कॉलेज पे डिपेंड है, कॉलेज अपना मन के अनुसार से यानी कि वह जब चाहे तब ले सकता है, लेकिन बारह तारीख से डेट फिक्स किया गया है स्कूल पे, यानी कि बहुत सारा स्कूल में बारह से भी हो सकता है या और अदर डेट में भी हो सकता है। बता दें कि प्रदेश भर के सभी school B S E B tenth sent up exam दो हज़ार बाईस की परीक्षा बारह से यानी बीस नवंबर के बीच यानी कि फिक्स कर दिया गया है। सभी स्कूलों से यह कहा है कि बिहार बोर्ड बी एस ई बी ने सभी स्कूलों को कहा है कि अपनी सुविधा अनुसार school B S E B tenth sent up exam दो हज़ार बाईस का ले सकते हैं। क्या बोला यहाँ पे? अपनी सुविधा अनुसार, अपनी सुविधा अनुसार स्कूल जब चाहे तब ले सकता है, लेकिन सभी स्कूल को सूचित किया जा रहा है कि बारह तारीख से यानी कि बारह नवंबर से आपका एग्जाम होगा। बहुत सारे स्कूल में होगा बारह नवंबर से और सारा अदर स्कूल में भी और अदर यानी कि डेट वो सबके यानी कि मन मुताबिक जो है एग्जाम होगा, ठीक है ना। तो B S E B tenth sent up exam दो हज़ार बाईस शुरू होने की तिथि जारी की गई थी। आपको बता देना चाहते हैं कि लेकिन दस और ग्यारह नवंबर के यानी कि आपको बता देते हैं कि दो हज़ार इक्कीस को छठ पूजा और पंचायत चुनाव के कारण अब B S E B tenth exam जो है सेंटअप परीक्षा दो हज़ार बाईस की परीक्षा बारह नवंबर से होगा, क्योंकि पहले होना था लेकिन दो हज़ार इक्कीस बारह नवंबर दो हज़ार इक्कीस से शुरू की जाएगी। वहीं सभी स्कूलों को B S E B tenth sent up exam जो है दो हज़ार बाईस का रिजल्ट चौबीस और पच्चीस नवंबर दो हज़ार इक्कीस को यानी संबंधित जिला शिक्षा कार्यालय में भेज देना है, ठीक है ना। आप लोगों का जैसे ही एग्जाम खत्म होगा चौबीस से पच्चीस के बाद जो है चौबीस यानी पच्चीस के बाद जो है रिजल्ट जो है जिला कार्यालय में भेजने की यानी कि अनुमति मांगी है। इन छात्रों का नहीं जारी होगा admit card, dummy admit card. आपको बता दें कि जो छात्र B S E B sent up exam दो हज़ार बाईस में अनुपस्थित होंगे उनका एडमिट कार्ड नहीं आएगा, Bihar board B S E B जारी नहीं करेगा। आपको बता देना चाहते अग, अगर आप इस एग्जाम में यानी उपलब्ध नहीं होंगे, एग्जाम नहीं देंगे तो आपका जो है एडमिट कार्ड ओरिजिनल वाला नहीं आएगा। वहीं कंपार्टमेंटल इंग्लिश में फेल या पूर्व पूर्ववर्ती छात्र को B S E B sent up exam दो हज़ार बाईस में शामिल नहीं किया जाएगा। तो कंपार्टमेंटल वाले के लिए भी बता दिए, बी एस ई बी भेजेगा सेंटअप परीक्षा के लिए प्रश्न पत्र। बता दे चले कि B S E B tenth sent up exam दो हज़ार बाईस के लिए प्रश्न पत्र बोर्ड द्वारा भेजा जाएगा। वहीं सभी स्कूल को प्रश्न पत्र सात से नौ नंबर के बीच आप लोगों का प्रश्न पत्र स्कूल में भेज दिया जाएगा। यानी बता दें कि पाँच से छः दिन पहले आपका स्कूल में प्रश्न पत्र और कॉपी आ जाएगा। आपको बता देना चाहते कि अनुपस्थित अनुत्तीर्ण छात्रों की मांग की गई है सूची। आपको बता दें कि Bihar board बी एस ई बी ने सभी स्कूल से B S E B tenth sent up exam दो हज़ार बाईस अनुपस्थित और अनुत्तीर्ण छात्रों की सूची मांगी है। जो छात्र यदि अगर अनुपस्थित रहेगा, जो छात्र उपस्थित रहेगा, सभी का बिहार बोर्ड जो है सूची मांगे हैं। तो वहीं B S E B tenth sent up exam दो हज़ार बाईस बाद सभी स्कूल को विद्यार्थी की अनुपस्थिति और अनुत्तीर्ण की सूची बनाकर भेजनी है। जिसका एग्जाम होगा वो भी यानी कि उसका भी सूची तैयार होगा, जिसका नहीं होगा अनुपस्थित रहेगा, एग्जाम नहीं देगा, उसका भी सूची तैयार होगा और उसको जिला कार्यालय में स्कूल को भेजना पड़ेगा। इसमें Bihar board बी एस ई बी द्वारा बाईस यानी कि बिंदु दिए गए हैं, इसकी जानकारी सभी स्कूलों को भेजनी है। तो आप सभी का स्कूल में ये जानकारी भेज दिया गया है, जिस जहाँ पे नहीं भेजा गया है तो सभी का स्कूल में ये जानकारी भेज दिया गया है, ठीक है ना। तो आप जो है सेंटअप एग्जाम में आपको बैठना बहुत ही ज़रूरी है, सेंटअप एग्जाम आपको देना ही पड़ेगा, नहीं तो आपका एडमिट कार्ड ओरिजिनल वाला नहीं आएगा।